वनतारा भारत और विदेश दोनों में घायल और खतरे में पड़े जानवरों के बचाव, उपचार, देखभाल और पुनर्वास पर ध्यान केंद्रित करने की एक व्यापक पहल है। वनतारा भारत में अपनी तरह का पहला इनिशिएटिव है जहां जानवरों की पूरी देखभाल की सुविधा है। VANTARA centre Jamnagar refinery complex के ग्रीन बेल्ट के भीतर 3000 एकड़ में फैला है। वनतारा शब्द वन और तारा शब्दों का मेल है, मतलब कि जंगल का तारा, स्टार ऑफ फॉरेस्ट। इसके तहत रिलायंस ग्रुप का फाउंडेशन एक बड़ी पहल शुरू की है। दरअसल भारतीय संस्कृति में प्रकृति को मां का स्थान दिया गया है। इस प्रकृति में निवास करने वाले सभी जीवों को कुटुंब माना गया है। इन्हीं कुटुंबों के लिए प्रोजेक्ट वनतारा की शुरुआत की गई है। वनतारा प्रोजेक्ट रिलायंस के जामनगर रिफाइनरी कॉम्प्लेक्स में शुरू किया गया है। वहां करीब 3000 एकड़ में फैला ग्रीन बेल्ट है। इसी ग्रीन बेल्ट में दुनिया भर के जानवरों और वन्य जीवों के संरक्षण का काम वनतारा प्रोजेक्ट के तहत हो रहा है। वहां देश विदेश के घायल, शोषित और लुप्त होने के कगार पर पहुंच गए बेजुबानों का रेस्क्यू कर इलाज किया जाता है। इलाज पूरा हो जाने के बाद उनका पुनर्वास भी किया जाता है। बॉलीवुड एक्ट्रेस करीना कपूर खान ने भी वनतारा प्रोजेक्ट की तारीफ की है। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर हाथी की तस्वीरें साझा कर एक नोट लिखा है। खान ने अपने पोस्ट में लिखा, वनतारा ने पशु कल्याण के लिए कदम उठाकर 200 से अधिक हाथियों और हजारों अन्य जानवरों, सरीसृपों और पक्षियों को बचाया है। इसके साथ ही उन्होंने इस कदम के लिए अनंत और टीम की ऐसी अद्भुत पहल के लिए उनकी प्रशंसा की है। मतलब कि उनका भी इस प्रोजेक्ट को पूरा सहयोग है। वनतारा की संकल्पना पर रिलायंस फाउंडेशन के डायरेक्टर अनंत अंबानी बताते हैं कि यह प्रोजेक्ट उनका जुनून है। उन्हें छुटपन से ही बेजुबान जानवरों की मदद करना पसंद था। यही मन का काम आज मिशन बन गया है। इसमें जुटे हैं रिलायंस फाउंडेशन के कुछ प्रतिबद्ध लोग। ये टीम इस समय गंभीर रूप से घायल और लुप्त प्राय जीवों की मदद कर रही है। अनंत का कहना है कि घायल जानवर चाहे देश में हो या विदेश में, उनका तत्काल संरक्षण इस कार्यक्रम का उद्देश्य है। यही नहीं, दिक्कत में फंसे प्राणी को तत्काल खतरे से निकालकर उसके प्राकृतिक आवास को बहाल करना भी इसमें शामिल है। ये बताते हुए बेहद खुशी हो रही है कि उनके इस प्रयास को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता मिली है। अनंत अंबानी का कहना है कि इस कार्यक्रम के तहत अभी तक 200 से भी ज्यादा घायल हाथियों को बचाया जा चुका है। देश के किसी भी हिस्से में घायल हाथी पड़ा हो, उसे जामनगर के वनतारा प्रोजेक्ट में लाने का प्रयास किया जा रहा है। यहाँ घायल हाथियों की सेवा की जाती है, उसका समुचित इलाज किया जाता है। एक तरह से कहिए कि यह कोई प्राणी उद्यान नहीं बल्कि बेजुबान जानवरों का सेवालय है। तभी तो 600 एकड़ क्षेत्र को तो सिर्फ हाथियों के लिए विकसित किया गया है, उनके प्राकृतिक आवास के तौर पर। अनंत अंबानी कहते हैं कि बेजुबान जानवरों को अत्याधुनिक देखभाल की सुविधा मिले, इससे बढ़िया और क्या होगा। इसके लिए वनतारा में बेहतरीन अस्पताल बनाया गया है। घायल जानवरों के लिए अलग से प्राकृतिक आवास बनाया गया है ताकि उन्हें कोई अन्य जानवर डिस्टर्ब नहीं करे।
अनंत का मानना है कि उनकी माँ नीता अंबानी उनके लिए एक स्थायी प्रेरणा रही है। पशु कल्याण के प्रति उनकी आजीवन प्रतिबद्धता ने सभी जीवित प्राणियों के प्रति उनकी करुणा को गहराई से प्रभावित किया है। वह बताते हैं कि घायल बेजुबानों को बचाने में दुनिया भर के शीर्ष प्राणीशास्त्रियों और डॉक्टरों की मदद मिल रही है। वे सब वनतारा मिशन में बढ़ चढ़कर सहयोग कर रहे हैं। यही नहीं, इस कार्यक्रम को सरकारी एजेंसियों या संगठनों, रिसर्च इंस्टीट्यूट, शैक्षणिक संस्थानों और संस्थाओं का भी सक्रिय सहयोग मिल रहा है। उनका कहना है कि वन्यजीवों के प्रति जागरूकता और सहानुभूति के साथ ही वह भारत में वन्यजीव पशु चिकित्सकों के लिए एक विश्वविद्यालय स्थापित करने की योजना बना रहे हैं। अनंत ने कहा, हम देख रहे हैं कि बहुत से लोग हमारे पास आ रहे हैं जो युवा पशु चिकित्सक हैं और हम पहले से ही उन्हें प्रशिक्षित कर रहे हैं। अगले तीन से चार वर्षों में हमारे पास वन्यजीव पशु चिकित्सा के लिए एक पूर्ण विश्वविद्यालय होगा। ये प्रयास एक कारोबारी घराने की तरफ से है। आमतौर पर कारोबारी घराना लाभ के लिए काम करता है, लेकिन वनतारा प्रोजेक्ट इससे अलग है। अनंत अंबानी ने इसका खुलासा खुद कर दिया है। उन्होंने कहा, हमारी प्राथमिकता पीड़ित जानवरों की भलाई है और हम जनता के लिए खोलने से पहले उनकी जरूरतों को प्राथमिकता देंगे। हालाँकि वन्यजीव शिक्षा और बचाव प्रयासों के लिए समर्पित हमारा आगामी प्राणी उद्यान जल्द ही आगंतुकों का स्वागत करेगा।